Hello everyone, welcome to TACHYONIC ZEST. Next अब हम पढ़ेंगे Chapter 7 Jugs and Mugs. तो स्टूडेंट्स इसी से रिलेटेड हमने एक चैप्टर पढ़ा था क्लास 3 में, अगर आपको याद होगा, that was chapter 11 Jugs and Mugs, जहाँ पर बन्नी और बन्नो की शादी हुई थी। उन्होंने अपने सारे फ्रेंड्स को इनवाइट किया था, वहाँ पर स्पेशल ड्रिंक्स सबको सर्व किए गए थे। और किस तरह से हमने सीखा था सारे एनिमल्स में कैसे या फिर सारे फ्रेंड्स में कैसे उसने ड्रिंक्स को डिस्ट्रीब्यूट किया था। तो एक साल हो गए उनकी शादी को और आज उनकी Wedding Anniversary है। उन्होंने अपने सारे फ्रेंड्स को फिर से इनवाइट किया है अपनी Wedding Anniversary सेलिब्रेट करने के लिए। यहाँ पर उन्होंने वही चीज़ लिखा है, Bunny and Banno decided to have a party 1 year after their wedding. उन्होंने सोचा हम अपनी Wedding Anniversary सेलिब्रेट करेंगे, तो उन्होंने एक छोटी सी पार्टी रखी है। सारे फ्रेंड्स को उन्होंने फिर से इनवाइट किया है, लेकिन इस बार वो एक स्पेशल डिश जिसे हम कहते हैं खीर, वो सर्व कर रहे हैं। They invited their family and friends. They made a special sweet dish which is kheer. All the animals came running, hopping and even crawling. तो उसके बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, कुछ रन करते हैं, कुछ हॉप करते हुए आए, कुछ क्रॉल करते हुए आए। The elephant is drinking 50 liters of kheer. तो उनमें जो सबसे ज़्यादा अमाउंट वो जो ड्रिंक कर रहे हैं वो है elephant. He is drinking 50 liters of kheer. The giraffe is drinking dash liters. The cow is drinking dash liters. तो स्टूडेंट्स ये आपको गेस करके बताना है कि अगर elephant 50 liters of drink, uh, kheer drink कर रहे हैं तो जिराफ और काउ उन उसके कंपैरिजन में कितना ड्रिंक कर सकते हैं। तो ये करेक्ट तो नहीं बता सकते हम लोग, लेकिन एक एस्टिमेट लगा सकते हैं कि गिराफ, जिराफ जो है अप्रोक्सीमेटली 30 टू 40 लीटर्स ऑफ खीर वो ड्रिंक कर सकता है, क्योंकि जिराफ भी एक बिग एनिमल होता है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं approximately 40 litres. The cow is drinking dash litres, तो उसके कंपैरिजन में काउ जो है लगभग 20 टू 30 लीटर्स ड्रिंक कर सकता है, तो यहाँ हम लिख देते हैं 30 लीटर्स। तो स्टूडेंट्स लीटर्स को आप इन नोटेशन कैपिटल एल ऐसे भी लिख सकते हो। Then came the squirrel, she said I can't drink 1 litre of kheer, please give me only 500 litres. तो स्क्विरल ने कहा मैं 1 Litre Kheer ड्रिंक नहीं कर सकती, मुझे उससे कम अमाउंट चाहिए, एक काम करो आप लोग मुझे 500 मिलीलीटर्स खीर दे दो। The donkey said 500 millilitres of kheer, isn't that more than a litre. तो डोंकी कहता है 500 मिलीलीटर्स, क्या वो एक लीटर से ज़्यादा नहीं है? तो फॉक्स डोंकी को समझाते हुए कहता है come on, don't behave like a donkey, 1 litre is 1000 millilitres और 500 millilitres is half a litre. तो फॉक्स कहता है एक लीटर में टोटल 1000 मिलीलीटर्स होते हैं, और हम इस तरह से कह सकते हैं 1 litre this is equal to 1000 millilitres.
तो 1 litre it is equal to 1000 millilitres के बराबर होता है। तो इसीलिए वो कहता है 500 millilitres this will be equal to half a litre, क्योंकि अगर 1000 M L equal to 1 litre होता है तो इसका हाफ होता है 500 एम एल, तो 500 एम एल इक्वल टू क्या हो जाएगा, 500 M L this will be equal to one half of a litre. तो 500 millilitres it is equal to half litre. Next the frog hopped along with 9 other friends. He said oh we only want 100 millilitres each. उसके बाद वहां पर टोटल 10 फ्रॉग्स आ गए। उन्होंने कहा हमें 100 मिलीलीटर्स ईच चाहिए, मतलब हर फ्रॉग को 100 मिलीलीटर्स चाहिए। Okay here is your kheer said the cat. और कैट जो है वो सारे फ्रेंड्स को वहां पर खीर सर्व कर रही है। She took 10 glasses and poured 100 millilitres kheer in each glass. उसने टोटल 10 ग्लासेस लिए, हर ग्लास में उसने 100 मिलीलीटर खीर पोर कर दिया, क्योंकि हर फ्रॉग को टोटल 100 मिलीलीटर खीर चाहिए और टोटल वहां पर 10 फ्रॉग्स हैं। The donkey looked confused again. तो फिर ये देख करके डोंकी कंफ्यूज हो गया। 10 glasses of 100 millilitre each, how much is that? तो वो सोचने लगा कि टोटल यहाँ पर 10 ग्लासेस है, हर ग्लास में 100 मिलीलीटर खीर है, तो वो टोटल कितने के बराबर हो गया। तो फॉक्स फिर से उसे एक्सप्लेन करता है। He said that is simple, 10 times 100 millilitres is 10 multiplied by 100 which is equal to 1000 millilitres और 1 लीटर। तो फॉक्स कहता है आप ध्यान से देखो, टोटल नंबर ऑफ ग्लासेस यहाँ पर 10 है, तो 10 टाइम्स 100 मिलीलीटर्स, तो वो 10 टाइम्स 100 मिलीलीटर क्यों कर रहा है? क्योंकि टोटल नंबर ऑफ फ्रॉग्स यहाँ पर है 10, तो टोटल नंबर ऑफ ग्लासेस भी ऑब्वियसली यहाँ पर होंगे 10, और हर ग्लास में कितना खीर उसने पोर किया कैट ने, 100 मिलीलीटर्स, तो इसीलिए 10 times 100 which is equal to 1000 millilitres. और स्टूडेंट्स अभी अभी हमने डिस्कस किया कि 1000 millilitres it is equal to 1 litre. Now you write 10 100 ml is equal to how much? तो 10 100 ml it is equal to 10 times 100 ml और 10 times 100 which is equal to 1000 ml which is again equal to 1 liter और 1 L. Okay, next वहां पर कुछ एंट्स आते हैं। Look, a group of ants is marching here and the grasshopper said. Grasshopper ने कहा देखो यहाँ पर कुछ एंट्स के ग्रुप आ रहे हैं। The kheer is finished, now what can we do, the cat said sadly. तो कैट उदास हो गई एंट्स को देख करके क्योंकि खीर खत्म हो गई थी। तो कैट ने कहा अब हम क्या करें।
तो उसके बाद एलिफेंट कहता है don't worry, they won't drink much, each of them will take only 1 millilitre, that is all. I will share my kheer with them, the elephant said and wiped the cat's tears with his ear. तो एलिफेंट कहता है कैट तुम चिंता मत करो, वहां पर टोटल जितने भी एंट्स आएंगे हर एक एंट को सिर्फ वन, वन मिलीलीटर ऑफ खीर चाहिए होगा, तो मैं अपना खीर वहां पर शेयर कर दूंगा। स्टूडेंट्स अगर आप ध्यान से देखो एलिफेंट के पास टोटल कितने खीर है यहाँ पर, तो एलिफेंट ने टोटल 50 लीटर्स ऑफ खीर लिया है। तो वो कहता है तुम चिंता मत करो, मैं अपना खीर उनके साथ शेयर करूंगा। How many are you all together, the elephant asked. उसके बाद एलिफेंट ने पूछा कि तुम लोग टोटल कितने हो, तो एंट्स ने कहा we are only 1000 said the ants. Ants ने कहा कि हम लोग टोटल हैं 1000। The cat said oh no, 1000, we have to give kheer to 1000 ants. तो हमें 1000 एंट्स को खीर देना है। After thinking the elephant said no problem, I can manage. Each ant drinks 1 millilitre of kheer, so 1000 ants drink 1001 millilitre, which will be equal to how much students? So that will be equal to 1000 multiplied by 1 milliliter. तो यहाँ पर टोटल कितने एंट्स हैं स्टूडेंट्स, 1000 एंट्स है, और हर एक एंट को कितना खीर चाहिए, 1 मिलीलीटर खीर चाहिए। तो हम लोग बस सिंपली मल्टीप्लाइड बाई 1 मिलीलीटर कर देंगे। This is the total amount of millilitre that we will get. तो 1000 multiplied by 1, this is equal to how much, 1000 millilitres. तो यहाँ हम लिख सकते हैं equal to 1000 millilitres which is equal to 1 litre, क्योंकि हमें पता है already 1000 millilitre that is equal to 1 litres. Ah, they will need the same as 10 frogs said the donkey. Donkey ने कहा इन्हें जितना खीर चाहिए 10 फ्रॉग्स को भी उतना ही खीर चाहिए था। मतलब अगर आप देखो टोटल 1000 एंट्स को टोटल कितने खीर चाहिए, it is equal to 1000 millilitres और वन मिली, वन लीटर, और 10 फ्रॉग्स को भी यहाँ पर चाहिए थे 1000 मिलीलीटर्स और 1 लीटर ऑफ खीर। तो दोनों को सेम अमाउंट ऑफ खीर चाहिए। All the ants drank the kheer, everyone was happy, they sang and danced to celebrate the wedding anniversary. उसके बाद सारे लोगों ने खीर खाया, सारे लोगों ने मिल करके डांस किया और Wedding Anniversary को सेलिब्रेट किया। Next, who can have 1 litre kheer, do you like kheer, what do you call it at home. तो स्टूडेंट्स क्या आपको खीर पसंद है, खीर को आप अपने घर में क्या बोलते हो? तो मैं अपने घर में खीर को खीर ही बोलता हूँ, लेकिन आप अपने घर में खीर को क्या बोलते हो यहाँ पर आप लिख सकते हो। How much kheer can you have, और आप एक बार में कितना खीर खा सकते हो वो भी यहाँ पर आप लिखो। क्या आप 1 Litre Kheer खा सकते हो? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का आंसर आप यहाँ पर लिखो।
Can you drink 1 litre water at one time? क्या आप एक बार में 1 लीटर पानी पी सकते हो? तो ये आप चेक कर सकते हो स्टूडेंट्स। यहाँ पर एक छोटा बच्चा है, ये कहता है I can drink 400 millilitres of water. ये कहता है मैं एक बार में 400 मिलीलीटर वाटर ड्रिंक कर सकता हूँ। यहाँ पर एक लड़की है, ये कहती है I think I can drink 1 litre. तो ये इसे लगता है कि ये 1 लीटर पानी पी सकती है। आपको क्या लगता है स्टूडेंट्स, क्या आप 1 लीटर पानी ड्रिंक कर सकते हो एक बार में? अगर आप कर सकते हो तो यहाँ पर आप लिखो यस। नेक्स्ट यहाँ पर एक क्वेश्चन है, the donkey is trying to look for different ways to add up 1 litre, help him complete the chart. तो यहाँ पर एक डोंकी है जो इस चार्ट को कंप्लीट करने की कोशिश कर रहा है। He is trying to find out different ways where he can add up to 1 litre. तो देखते हैं किन तरीकों से वो अलग-अलग तरीकों को यूज करके यहाँ पर 1 लीटर ऐड कर सकता है। स्टूडेंट्स फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर करी हुई है। यहाँ पर है 500 मिलीलीटर्स प्लस 500 मिलीलीटर्स, तो 500 प्लस 500 it is equal to 1000। तो टोटल यहाँ पर कितने हो गए 1000 millilitres, and we know 1000 millilitres it is equal to 1 litre. 500 ml को हम ये भी कहते हैं हाफ लीटर, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं 1/2 लीटर्स, और यहाँ पर भी 500 ml है तो यहाँ पर भी हम लिख सकते हैं हाफ लीटर या फिर 1 डिवाइडेड बाई 2 या 1/2 लीटर्स। तो दोनों को अगर आप ऐड करोगे this will be equal to how much, 500 plus 500 1000 millilitres 1 litre. तो इस तरह से इस क्वेश्चन को भी करते हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हो दो बॉक्सेस हैं, दोनों बॉक्सेस में हम क्या लिखे हैं जिनको ऐड करने के बाद टोटल हमें 1000 मिलीलीटर्स या फिर 1 लीटर आ जाए। तो यहाँ पर आप स्टार्टिंग कर सकते हो कोई भी रैंडम नंबर से, बहुत सारे तरीके हैं यहाँ पर इसे करने के। जैसे हम यहाँ पर शुरुआत करते हैं 200 मिलीलीटर्स, तो यहाँ पर हमने 200 ml लिख दिया। यहाँ पर टोटल हमें कितने चाहिए, 1000 ml या फिर 1000 मिलीलीटर्स। तो यहाँ और हम कितना लिखें या और कितना क्वांटिटी ऐड करें कि टोटल वहाँ पर 1000 मिलीलीटर्स हो जाए। तो यहाँ पर ऑलरेडी 200 है, यहाँ पर हम सिंपली 800 अगर ऐड कर दें तो 800 millilitres plus 200 millilitres it will be 1000 millilitres which is again equal to 1 litre. अगर आप डायरेक्टली यहाँ पर नहीं पता कर सकते तो आप सिंपली यहाँ कर सकते हो 1000 माइनस 200। तो स्टूडेंट्स ध्यान से देखिए, यहाँ पर 200 हमने पहले से लिखा हुआ था, तो यहाँ पर क्वेश्चन था और हम क्या लिखें कि टोटल 1000 हो जाए, वो पता करने के लिए सिंपली आप 1000 ml minus 200 ml कर दो, यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा आंसर 800 ml।
इसको आप और भी तरीकों से कर सकते हो। आप स्टार्टिंग 200 से मत करो, यहाँ पर आप इस बार स्टार्टिंग करो 100 से। इस तरह से आप अलग-अलग नंबर्स को ट्राई करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। तो स्टूडेंट्स आप बताओ, अगर यहाँ पर 200 के जगह पर 100 मिलीलीटर हम लेते हैं, यहाँ पर और हम क्या लिखें कि टोटल मिला करके वो हो जाएंगे 1000 मिलीलीटर्स, तो that is equal to how much. यहाँ पर है 100 ml, यहाँ पर और क्या चाहिए, तो that is 1000 ml minus 100 ml, this is equal to how much, 900 ml या फिर 900 मिलीलीटर्स। तो यहाँ पर अगर आप 100 ml रखते हो तो यहाँ पर आपको रखने पड़ेंगे 900 मिलीलीटर्स। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो। आपका आंसर करेक्ट है या नहीं आप चेक कर सकते हो। इन दोनों नंबर्स को ऐड करो, 900 milliliters plus 100 milliliters, this is equal to 1000 milliliters which is equal to 1 litre. इन दोनों नंबर्स को भी आप ऐड करके चेक कर सकते हो, 200 plus 800 it is equal to 1000। तो स्टूडेंट्स इस तरह से आप और भी तरीके से इस क्वेश्चन को करो। नेक्स्ट इस क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर 3 बॉक्सेस हैं, ऑलरेडी यहाँ पर 250 ml लिखी हुई है, तो और दो बॉक्सेस में हम क्या लिखे हैं कि रिजल्टिंग हमारा टोटल 1000 मिलीलीटर्स के बराबर हो जाए। तो यहाँ पर ऑलरेडी 250 ml है, प्लस हम यहाँ पर और क्या करें, तो यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हो। यहाँ पर चलिए हम करते हैं 250 ml। तो यहाँ पर हमने 250 ml ऐड कर दिया, तो टोटल यहाँ पर अभी कितने हो गए, 500 ml हो गए, लेकिन हमें टोटल यहाँ पर 1000 ml चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम 250 ml लेते हैं तो यहाँ पर और क्या लिखें कि टोटल 1000 हो जाए, तो यहाँ हम लिखेंगे 500 ml। तो अब आप देखो तीनों को ऐड करके 250 प्लस 250 is 500, 500 plus 500 is 1000। तो इस तरह से आप कर सकते हो। एक और तरीका है, तो यहाँ पर हमने क्या किया, 250 ml plus 250 ml plus 500 ml, ये कुल मिला करके हो गए 1000 ml या फिर 1 लीटर। इसी क्वेश्चन को हम दूसरे तरीके से कैसे कर सकते हैं, 250 ml यहाँ पर पहले से हैं, तो और हम यहाँ पर क्या ऐड करें, तो 250 ml यहाँ ऑलरेडी है, तो इस बार हम 250 ml नहीं करते हैं, कुछ और नंबर लेते हैं, जैसे 50 ml। इस बार हम छोटा नंबर कुछ ऐड करते हैं 50 ml। तो यहाँ पर नेक्स्ट हमने ऐड कर दिया 50 ml। तो students next question is remaining यहाँ पर हम क्या ऐड करें कि टोटल हो जाए 1000 ml। तो पहले इन दोनों को ऐड करो, 250 प्लस 50 कितना हो गया, 300 ml। तो और हम यहाँ पर क्या लिखें कि टोटल हो जाए 1000 ml। This is simply आप ऐसे कर सकते हो 1000 minus 300। तो what is 1000 minus 300, it is 700। तो सिंपली यहाँ पर आप 700 ml ऐड कर सकते हो। तो आप इस तरह से भी कैलकुलेशन कर सकते हो या फिर डायरेक्टली आप माइंड कैलकुलेशन कर सकते हो। तो यहाँ पर आप सिंपली लिख सकते हो 700 ml। तो यहाँ पर हो गया 700 ml। अब आपका आंसर करेक्ट है या नहीं ये आप तीनों को ऐड करके चेक कर सकते हो। तो तीनों नंबर्स को ऐड करते हैं, 250 ml plus 50 ml, this is 300 ml, 300 ml plus 700 ml, this will be equal to total 1000 ml। मतलब हमारा आंसर यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट इस क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर 200 ml है, यहाँ पर हम क्या ऐड करें कि टोटल यहाँ पर हो जाए 1000 ml। तो दिस विल बी सिंपली आप 800 लिख सकते हो यहाँ पर। तो 800 plus 200, this is we know 1000 ml। या फिर अगर आपको नहीं पता, आप इस तरह से नहीं कैलकुलेट कर पा रहे हो, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर 1000 माइनस 200 कर दो तो आपको पता चल जाएगा। और यहाँ पर आप कितना क्वांटिटी ऐड करोगे कि टोटल आपके पास 1000 मिलीलीटर्स हो जाए। 1000 minus 200 is equal to 800 ml। तो यहाँ से भी आप आंसर निकाल सकते हो। नेक्स्ट हम इस क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर तीन नंबर्स है, तीनों नंबर्स को ऐड करके हमें टोटल 1000 मिलीलीटर्स करना है या फिर 1 लीटर करना है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, कोई भी रैंडम नंबर से यहाँ पर आप स्टार्ट कर सकते हो। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं 250 ml से। यहाँ पर भी आप स्टूडेंट्स देखो तीन बॉक्सेस थे जहाँ पर हमने 250, 250 और 500 यूज़ किया था, तो वो यहाँ पर आप लिख सकते हो या फिर आप कुछ और यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। तो 250 ml है, यहाँ पर कुछ और लिखते हैं। तो यहाँ पर हम लिखते हैं सपोज 100 ml। तो टोटल यहाँ पर क्या हो गए, 250 plus 100 which is equal to 350 ml हो गए टोटल। तो अब हम यहाँ पर क्या लिखें कि टोटल तीनों को मिला करके हो जाए 1000 ml। तो this will be simply 1000 minus 350। अभी तक क्या आया था हमारे पास, 350 ml। तो 1000 ml minus 350 ml अगर हम करें, this will be equal to 650 ml। तो यहाँ पर हम लिख देंगे 650 ml। तो सिमिलरली स्टूडेंट्स यही एक सोल्यूशन नहीं है, यहाँ पर आप और भी बहुत सारे सोल्यूशंस कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ हम 250 नहीं करते हैं, यहाँ हम 100 से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ हमने लिख दिया 100 ml। और हम यहाँ पर क्या ऐड करें, तो सेकंड नंबर पे हम कुछ भी लिख सकते हैं, यहाँ पर 400 ml लिखते हैं। तो टोटल कितने हो गए यहाँ पर, 500 ml हो गए। तो यहाँ लास्ट वाले बॉक्स में आप क्या लिखोगे, रिमेनिंग जो बच गया जितना हमें ऐड करना है ताकि टोटल 1000 हो जाए, तो कितने बच गए, 500 ml बच गए। तो इस तरह से भी आप कर सकते हो, यहाँ पर 100, यहाँ पर 400 और यहाँ पर 500, और ये सारे मिलीलीटर्स में होंगे। तो यहाँ पर आप लिख दो ml, 400 ml, 500 ml।
स्टूडेंट्स नेक्स्ट हम इस क्वेश्चन को देखते हैं। तो यहाँ पर टोटल चार बॉक्सेस हैं। फर्स्ट बॉक्स में ऑलरेडी 100 ml लिखी हुई है, तो यहाँ पर बाकी तीन बॉक्सेस में हम कितने नंबर्स को लिखें और ऐड करें, टोटल यहाँ पर मिला करके हो जाए 1000 ml। तो ऑलरेडी आप देख सकते हो यहाँ पर 100 ml है, तो कितने बच गए यहाँ पर और टोटल कितने हमें ऐड करने होंगे ताकि वहाँ पर 1000 ml हो जाए, तो that is 900 ml, correct. तो मतलब इन तीनों बॉक्सेस में आपको कुछ ऐसे नंबर्स लिखने हैं जिन तीनों को ऐड करके टोटल हो जाएंगे 900 ml। यहाँ पर ऑलरेडी 100 ml पहले से है, तो यहाँ पर 100 प्लस 900 कितने हो जाएंगे 1000 ml। तो this will be equal to 1000। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स अब हम क्या नंबर्स लिखे, तो ये कंप्लीटली बहुत सारे नंबर्स आप लिख सकते हो, आपके ऊपर है। जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर 250 से स्टार्ट कर सकते हो, तो यहाँ पर हमने लिख दिया 250, तो 250 ml plus, तो कितने बच गए, टोटल हमें करने हैं 900। तो स्टूडेंट्स आप बताओ यहाँ पर टोटल दो बॉक्सेस में और हमें कुछ नंबर्स लिखने हैं, तो कितने बच गए सबसे पहले, तो वो पता करने के लिए हम करेंगे 900 माइनस 250। तो what is 900 ml minus 250 ml, तो 900 माइनस 250 इज, तो इसे आप दो तरीकों से सॉल्व कर सकते हो, या तो आप डायरेक्टली माइंड कैलकुलेशन कर सकते हो या फिर यूजिंग वन टेंस एंड हंड्रेड इसे सॉल्व कर सकते हो। तो स्टूडेंट्स हम लोग माइंड कैलकुलेशन करते हैं, हम करते हैं 900 माइनस 250, तो हम करते हैं 900 माइनस 200 माइनस 50। तो ये हमने कैसे किया, तो ये हमने क्लास थ्री में भी डिस्कस किया था। इस नंबर को हम ब्रेक करते हैं, 250 क्या होता है, 200 प्लस 50, हमें टोटल सब्ट्रैक्ट करना है 250, हम पहले सब्ट्रैक्ट करेंगे 200 और फिर सब्ट्रैक्ट करेंगे 50। What is 900 minus 200, this is equal to 700 और फिर रिमेनिंग माइनस 50। तो what is 700 minus 50, it is equal to 650। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, 900 ml minus 200 ml, it is equal to 650 ml। तो यहाँ पर दोनों बॉक्सेस को मिला करके हमें 650 ml करने हैं, वो आप चाहो जैसे भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप 300 लिख सकते हो और कितने बच गए, 350 बच गए।
तो वो यहाँ पर आप कर सकते हो। तो ये एक तरीका है। क्या आपका आंसर करेक्ट है तो वो चेक करने के लिए सारे नंबर्स को ऐड करके देखो 1000 ml के बराबर आता है या नहीं, या फिर इन तीन बॉक्सेस को ऐड करके देखो 900 ml के बराबर आता है या नहीं। चलिए ऐड करते हैं, 250 प्लस 300 प्लस 350। तो what is 250 plus 300, it is 550। What is 550 plus 350, तो वो हम करके देखते हैं। 550 प्लस 350, तो इसे हम ब्रेक करते हैं। 550 को लिखते हैं 500 प्लस 50 प्लस 350 को क्या लिखेंगे, 300 प्लस 50। अगेन स्टूडेंट्स आप इसको using ones tens and hundred direct लिख करके भी कर सकते हो। मैं यहाँ पर माइंड कैलकुलेशन कर रहा हूँ, मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप भी पहले माइंड कैलकुलेशन करो और चेक करने के लिए दोबारा आप using ones tens and hundreds करो। तो आप सबसे पहले हंड्रेड्स को ऐड कर दो, 500 प्लस 300 कितने हो गए, 800, और यहाँ पर है 250, तो 50 plus 50 it is equal to 100। Total यहाँ पर क्या हो गया, 900। तो यहाँ पर आ गए 900 ml, मतलब इन तीनों को ऐड करके आ रहे हैं 900 ml, मतलब यहाँ पर हमारा आंसर करेक्ट है। तो स्टूडेंट्स और भी बहुत सारे तरीके हैं इसको करने के, ऐसा नहीं है सिर्फ यही एक आंसर है। तो आप बहुत सारे नंबर्स को लिखो। एक और छोटा सा एग्जाम्पल मैं दिखा देता हूँ। जैसे 100 यहाँ पर पहले से है, तो यहाँ पर तीन बॉक्सेस में हम क्या लिखें कि टोटल मिला करके वो हो जाए 900 मिलीलीटर्स। तो यहाँ पर हम 250 से शुरू नहीं करते हैं, यहाँ पर हम इस बार 300 से स्टार्ट करते हैं। तो अब आप बताओ स्टूडेंट्स बाकी दो बॉक्सेस में हम क्या लिख सकते हैं। तो सबसे पहले टोटल यहाँ पर कितने हमें करने हैं, 900, 300 यहाँ पर हमने यूज़ कर लिए, तो कितने बच गए, 900 minus 300 which is equal to how much, 600। तो मतलब इन दो बॉक्सेस में क्या ऐसे नंबर्स लिखोगे जो कि 600 के बराबर आ जाए। तो यहाँ पर आप 300 300 लिख सकते हो, दोनों मिलकर के 600 होते हैं, या फिर आप 200 यहाँ लिख सकते हो और यहाँ पर आप लिख सकते हो 400। तो दोनों 200 प्लस 400 it is 600। तीनों नंबर्स को ऐड करके देखो 900 के बराबर आ रहा है या नहीं। तो 200 प्लस 400 it is 600 plus 300 is 900, मतलब आपका आंसर यहाँ पर करेक्ट है। तो स्टूडेंट्स अगर आप ध्यान से देखो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, तो बेसिकली यहाँ पर हम डिवाइड कर रहे हैं पार्ट्स में, लेकिन पार्ट्स जो है वो इक्वल हो भी सकते हैं नहीं भी, जो पार्ट्स के साइज हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर 1000 ml को या 1 लीटर को दो बॉक्सेस में डिवाइड कर रहे हैं, जहाँ पर हर बॉक्स में 500 मिलीलीटर्स है। तो यहाँ पर तो दोनों बॉक्सेस में जो साइज है वो इक्वल है, दोनों बॉक्सेस में 500 ml है। लेकिन कई बार आप देखो यहाँ पर जैसे तीन बॉक्सेस हैं, तो यहाँ पर इक्वल हो भी सकते हैं नहीं भी हो सकते। तो जैसे यहाँ पर एक बॉक्स में 250 ml है, दूसरे बॉक्स में 250 ml है, लेकिन तीसरे बॉक्स में 500 ml है।
तो आप देख सकते हो तीनों बॉक्सेस में जो क्वांटिटीज हैं वो अलग-अलग हैं। Next is look around, look at these pictures. Now look for some other things we get in packets और bottles like these, make your own list. तो यहाँ पर आपको अपने लिस्ट बनानी है। अपने आसपास में आप इस तरह की कुछ चीज़ें देखो, जैसे मिल्क के पैकेट्स होते हैं, कुकिंग ऑयल के पैकेट्स होते हैं, और वो कितने मिलीलीटर या लीटर के होते हैं, तो वो आपको यहाँ पर लिखना है। जैसे फॉर एग्जांपल मिल्क के जो पैकेट्स हैं वो 500 मिलीलीटर पैकेट्स में आते हैं, लेकिन मिल्क के जो पैकेट्स हैं वो 1 लीटर पैकेट्स में भी आते हैं। तो यहाँ पर आप 1 लीटर लिख सकते हो। तो 1 लीटर को स्मॉल नोटेशन में हम कैपिटल एल लिखते हैं और मिलीलीटर को हम इस तरह से लिखते हैं नोटेशन में। ठीक उसी तरह से अगर आप देखोगे कुकिंग ऑयल, जिसको यूज़ करके आपके घर में खाना बनता है, तो कुकिंग ऑयल भी दो तरह के पैकेट्स में आते हैं, बहुत सारे तरह के पैकेट्स में आते हैं। उनमें से कुछ हम यहाँ लिख देते हैं, जैसे 500 ml के कुकिंग ऑयल के पैकेट्स आपको देखने को मिलेंगे, या फिर तो स्टूडेंट्स कुछ इस तरह की चीज़ें आप लिखो जो अपने आसपास में आप देखते हो, और जो पैकेट्स हैं और वो मिलीलीटर्स में हैं या लीटर्स में हैं और कितने मिलीलीटर्स में हैं, उन सारी चीज़ों को यहाँ पर लिखो और इस टेबल को कंप्लीट करो। Next is My Litre Bottle. Have you seen a 1 litre water bottle? क्या आपने कभी 1 लीटर वाटर बॉटल देखा है? आपने देखा होगा students. Collect a 1 litre bottle and some other small bottles. Guess how many times you have to pour from each of the small bottles to fill the litre bottle. तो आपको क्या करना है, एक 1 लीटर बॉटल अपने घर से उठानी है और कुछ छोटे बॉटल्स या फिर कुछ छोटे कंटेनर्स आपको लेने हैं, और हर एक बॉटल या कंटेनर को यूज़ करके आपको उस 1 लीटर बॉटल को भरना है और आपको देखना है कितने बार में आप उसको भर पा रहे हो, और उससे आपको अंदाज़ा लगाना है कि जो छोटा बॉटल है वो कितने लीटर या मिलीलीटर का है। जैसे आप ऑलरेडी 1 लीटर बॉटल ले चुके हो जो बड़ा बॉटल है, छोटे बॉटल्स को आप यूज़ करके उस 1 लीटर बॉटल को भर रहे हो, तो ऑब्वियसली वो 1 लीटर से छोटा ही होगा, बट वो कितना होगा वो आपको पहले गेस करना है यहाँ पर, और फिर मेजर करके चेक करना है कि आपका गेस करेक्ट है या नहीं। जैसे कोई आपने एक छोटा बॉटल उठाया, मान लेते हैं वो जो छोटा बॉटल है that is equal to 200 ml, वो एक बार में 200 मिलीलीटर उठा लेता है। तो आप बताओ कितने बार उस छोटे बॉटल को यूज़ करके पानी आप भरोगे ताकि आप 1 लीटर बॉटल को भर सको। तो स्टूडेंट 200 को आप कितने बार ऐड करोगे या क्या नंबर से मल्टीप्लाई करोगे कि वो five hundred, uh, sorry, one thousand M L के बराबर आ जाए। तो 200 multiplied by 5, this is equal to 1000 millilitres, correct. मतलब 200 ml का जो बॉटल है उसको आप 5 बार यूज़ करोगे या 5 बार भरोगे तो आप 1 लीटर बॉटल को भर सकते हो, because 1000 millilitre is again equal to 1 litre.
तो यहाँ पर आप लिख सकते हो, यहाँ पर जैसे आप गेस कर सकते हो कुछ भी रैंडमली। यहाँ पर हमने क्या गेस किया था, 200 ml। मेजर करने के बाद हमने देखा कि एक्चुअल में वो जो बॉटल है वो कितना एम एल कंटेन कर रहा है, that is equal to 200 ml। मतलब यहाँ पर हमारा गेस करेक्ट है। तो ज़रूरी नहीं है आपका गेस यहाँ पर करेक्ट होना ही चाहिए, आपको बस सीखने के लिए ये एक्सरसाइज है। आप गेस करो और देखो करेक्ट हो रहा है या नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल एक और बॉटल हम यहाँ पर ले सकते हैं, जैसे 250 ml। तो स्टूडेंट्स आप बताओ इस बॉटल को यूज़ करके हम कितने बार में 1 लीटर बॉटल को भर पाएंगे? 250 ml को आप कितना बार ऐड करोगे कि वो 1 लीटर के बराबर हो जाए या 1000 मिलीलीटर के बराबर हो जाए। तो this is same as 250 plus 250 plus 250 plus 250, मतलब चार बार। 250 plus 250 is 500, 250 plus 250 ये दोनों भी मिला करके हो गया 500, 500 plus 500 this is equal to 1000। मतलब 250 ml bottle को अगर आप चार बार भरोगे multiplied by 4 this is equal to 1000 ml, तो आप उस 1 लीटर बॉटल को भर सकते हो। तो ठीक उसी तरह से इस टेबल को students complete. Look what Adityan is saying, I poured two small bottles of water to fill this 1 litre bottle. Adityan ने दो छोटे बॉटल्स को यूज करके इस 1 लीटर बॉटल को भर दिया। How much water does a small bottle hold? तो अब आप बताओ स्टूडेंट्स, उसका जो ये बॉटल है वो कितना पानी या कितना वाटर होल्ड कर रहा है। तो हम अज्यूम करते हैं वो जो अमाउंट है या क्वांटिटी है that is x, या फिर उसका जो बॉटल है वो एक्स मिलीलीटर होल्ड कर रहा है, हमें पता नहीं है, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो इसको वो दो बार भर रहा है, मतलब x multiplied by 2, this is equal to how much, 1000 ml, correct. तो यहाँ पर बस हमें x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो what is x equal to, this will be simply 1000 divided by 2। अब ये कैसे, तो स्टूडेंट्स पिछले वीडियो लेक्चर्स में हमने आपको बताया था कि यहाँ पर 2 लेफ्ट हैंड साइड में है, उसे हम राइट हैंड साइड में लेके जा रहे हैं, बस हम इतना ही कर रहे हैं। तो 2 यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में x के साथ क्या है, मल्टीप्लाई, तो जब वो राइट हैंड साइड चला जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, डिवाइड। तो x will be equal to 1000 divided by 2। Finally this is equal to how much, 1000 divided by 2 हमें पता है, 1000 को दो पार्ट्स में अगर हम डिवाइड करें तो that will be equal to one five hundred M L. तो इसका जो छोटा बॉटल है that is holding 500 ml of water. Next ये कहती है to fill 1 litre bottle I need to pour water 5 times from my small bottle, then how much water does Leela's bottle hold. तो लीला कहती है मेरे 1 लीटर बॉटल को भरने के लिए मुझे छोटे बॉटल से पानी 5 बार भरना पड़ रहा है, तो मेरा जो ये छोटा बॉटल है ये कितना वाटर होल्ड कर रहा है। तो that will be simply equal to 1 litre means what, 1000 ml। This will be divided by कितने बार वो भर रही है, 5 बार, तो simply divided by 5 which is equal to 200 ml। इसे आप इस तरह से भी सॉल्व कर सकते हो। हम अज्यूम करते हैं x जो उसका छोटा बॉटल पानी होल्ड कर रहा है that is equal to x। तो हमें पता है उस छोटे बॉटल को यूज़ करके वो 5 बार भर रही है, तभी उसका जो बड़ा 1 लीटर बॉटल है वो भर रहा है। मतलब x multiplied by 5 this is equal to 1 litre और 1000 milliliters। अब हमें सिंपली x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, वो हम कैसे करेंगे? तो हमें बस लेफ्ट साइड में x को रखना है, तो 5 को राइट हैंड साइड में लेके चले जाते हैं। तो जब हम 5 को राइट हैंड साइड में लेके जाएंगे तो यहाँ पर तो पहले से था x, 5 right hand side में चला गया, तो this will be equal to 1000। अब 5 लेफ्ट हैंड साइड में क्या था, x के साथ मल्टीप्लाई, राइट हैंड साइड में चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, डिवाइड। ये मैंने आपको सिखाया था, तो यहाँ पर इसलिए यहाँ हम लिखेंगे 1000 डिवाइडेड बाई 5, जो कि हमने यहाँ पर भी किया था डायरेक्टली, बट वो क्यों किया था वो मैं आपको यहाँ समझा रहा हूँ। तो 1000 divided by 5 is simply equal to 200 ml। तो x की वैल्यू यहाँ पर क्या आ गई, 200 ml, जो लीला की छोटी बॉटल जो है वो होल्ड कर रही है। तो यहाँ पर आप लिख दो 200 ml। Next है Ramu's measuring bottle. Ramu got an empty 250 millilitre coconut oil bottle. Look at the picture and discuss what he did to make his big measuring bottle. तो रामू ने अपने छोटे 250 मिलीलीटर कोकोनट बॉटल को यूज़ करके एक इस तरह का बड़ा मेजरिंग बॉटल बनाया। तो उसने कैसे बनाया स्टूडेंट्स? तो सबसे पहले उसने क्या किया, इस बॉटल में उसने पानी भरा। तो ये बॉटल 250 मिलीलीटर वाटर होल्ड करता है एक बार में। उसने इस बड़े बॉटल में पोर किया और फिर जहाँ तक भी वो वाटर हुआ उसने यहाँ पर मार्कर से या पेन से, पेंसिल से यहाँ पर उसने मार्क किया। तो that is equal to 250 ml, क्योंकि एक बार में ये कितना फिल हो जाएगा, 250 ml। इस बॉटल में टोटल है 250 ml। उसके बाद उसने फिर से छोटे बॉटल को भरा और इस बड़े बॉटल में पौर किया। तो नेक्स्ट फिर से क्या हो गया वहाँ पर, तो पहले यहाँ पर हो गए थे 250 ml, फिर से उसने भरा तो और यहाँ पर 250 ml आ गए। तो पहले से यहाँ पर थे 250 ml, तो 250 प्लस 250 टोटल कितने हो गए, 500 ml। तो उसने मार्कर से यहाँ 500 ml mark कर दिया। उसने फिर से यूजिंग दिस बॉटल एक बार और इस बड़े बॉटल में पानी भरा, तो और कितना भरा उसने, 250 ml, तो अगेन 250 ml। तो यहाँ पर टोटल थे 500 प्लस 250 कितने हो गए, 750 ml। तो जहाँ तक भी पानी का लेवल आया वहाँ पर उसने मार्कर से मार्क कर दिया 750 ml। एक बार और उसने भरा तो फिर से यहाँ पर हो गया 250 ml। तो 750 प्लस 250 ml क्या हो गया, 1000 ml या फिर 1 लीटर। फाइनली उसने यहाँ पर 1 लीटर मार्क कर दिया। इस तरह से उसने यूजिंग अ स्मॉल बॉटल एक बिग मेजरिंग बॉटल बनाया। Next is my measuring bottle. तो स्टूडेंट्स आपको भी इस तरह का एक मेजरिंग बॉटल बनाना है। Find your own way to make a bottle which can measure 200 ml, 400 ml, 600 ml, 800 ml and 1 litre. Discuss with your friends and teachers how you made this. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर जैसे रामू ने एक बड़ा मेजरिंग बॉटल बनाया, तो ये बॉटल क्या-क्या क्वांटिटी मेजर कर सकता है? ये मेजर कर सकता है 250 ml, 500 ml, 750 ml और 1 लीटर। तो जहाँ तक भी आप पानी भरोगे वहाँ तक आप देख करके बता सकते हो कि इस बॉटल में जो पानी है वो कितना है। अब आपको इस तरह का एक बॉटल बनाना है जो मेजर कर सके 200 ml, 400 ml, 600 ml and so on. तो ये आप कैसे करोगे, ये आपको खुद से करनी है, अपने फ्रेंड्स के साथ डिस्कस करनी है। तो स्टूडेंट्स ये मैं एज अ होमवर्क आपके लिए छोड़ दे रहा हूँ। ये आप कैसे करोगे, जैसे रामू ने यहाँ पर एक छोटा बॉटल यूज़ किया था जो 250 ml एक बार में होल्ड करता है और बार बार उसको उसमें पानी भर करके उसको पोर करके उसने यहाँ पर मार्किंग्स करी और इस तरह से उसने एक मेजरिंग बॉटल बनाया। आपको जो मेजरिंग बॉटल बनानी है वो यहाँ पर होनी चाहिए 200, नेक्स्ट होनी चाहिए 400, नेक्स्ट 600, नेक्स्ट 800, फाइनली 1 लीटर। तो आप कैसे करोगे उसको, छोटा बॉटल आपको यूज़ करनी है बट वो कितने क्वांटिटी का आप यूज़ करोगे इसको आप एज अ होमवर्क कंप्लीट करो। Next is guess and check. Look at buckets, mugs, glasses and other things in your house. Guess how much water each can hold. Check if your guess is right by using your measuring bottle. तो स्टूडेंट्स आप जो मेजरिंग बॉटल बनाओगे उसको यूज़ करके आपको चेक करना है कि ये जो मग है, ग्लास है, पॉट है और इस तरह की चीज़ें हैं जो आपके घर में है, बकेट्स है, वो कितना पानी होल्ड कर सकती है। बकेट्स मतलब जो छोटे बकेट्स होते हैं। तो इस तरह के आप यूटेंसिल्स लो और आप चेक करो कि वो कितना पानी होल्ड करते हैं यूजिंग योर मेजरिंग बॉटल। तो सबसे पहले आपको मेजरिंग बॉटल बनानी है जहाँ पर आपको मार्किंग्स करनी है 200, 400, 600, 800 एंड फाइनली 1 लीटर। और फिर एक मग लेना है, मग में पूरा पानी भरना है, उस बॉटल में पोर करना है और देखना है कि वो जो मग है वो कितना पानी होल्ड कर रही है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने मग लिया और इस मेजरिंग बॉटल को आप हम यूज़ करते हैं, तो मग से आपने पानी भरा और पानी जो है यहाँ तक आया, तो हम कह सकते हैं वो जो मग है वो 250 मिलीलीटर्स ऑफ वाटर होल्ड करता है। ठीक उसी तरह से आपने एक पॉट लिया और अगर ये हमारा मेजरिंग बॉटल है और उस पॉट से हम पानी भरते हैं और फिर इस बॉटल में भरते हैं और वो जो पानी है भरने के बाद कुछ यहाँ पर आ गया, तो आप देख सकते हो वो यहाँ पर 500 और 750 ml इसके बीच में है। तो हम कह सकते हैं वो जो पॉट है वो जो पानी होल्ड करता है it is somewhere between 500 ml and 750 ml, इसके बीच में है। तो इस तरह से आप गेस कर सकते हो और एक्चुअल में मेजर करके आप देख सकते हो कि आपका आंसर करेक्ट है या नहीं। लेकिन यहाँ पर आपको जो अपना मेजरिंग बॉटल है जो आपने बनाया है उसे यूज़ करना है। तो इस एक्सरसाइज को आप कंप्लीट करो। तो ठीक है स्टूडेंट्स, ये था part 1 ऑफ Chapter 7। नेक्स्ट अब हम मिलेंगे पार्ट 2 में। तब तक के लिए इस एक्सरसाइज को आप कंप्लीट करो और बहुत खुश रहो। Thank you.